Delhi नगर निगम मेयर चुनाव में BJP ने शिखा राय को अपने प्रत्याशी के तौर पर उतारा है। जी मीडिया से बातचीत में शिखा राय ने कहा है कि हमारे पास भले ही नंबर कम है, लेकिन चुनाव लड़ना हमारा लोकतांत्रिक अधिकार है। साथ ही उम्मीद जताई है कि उन्हें अनुभव का फायदा जरूर मिलेगा। शिखा राय ने कहा है कि हम सभी ढाई सौ पार्षदों से अपील करेंगे कि वो हमारे पक्ष में वोट करें, हम उनसे व्यक्तिगत तौर पर मिलने जाएंगे।
दिल्ली मेयर चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने अपना प्रत्याशी उतारकर चुनाव दिलचस्प बना दिया है और इस बार भारतीय जनता पार्टी ने अपने प्रत्याशियों में बदलाव करके मेयर के तौर पर शिखा राय को चुनाव मैदान में उतारा है। शिखा राय का काफी लंबा राजनीतिक इतिहास है और इस वक्त हमारे साथ वो खुद मौजूद हैं। शिखा जी, काफी लंबा राजनीतिक इतिहास, आपने काउंसलिंग का भी चुनाव लड़ा, जीती। इससे पहले आपने विधायक का चुनाव लड़ा और स्टैंडिंग कमेटी की चेयरमैन भी रही हैं। पार्टी में भी काफी लंबे समय से आपने काम किया, तो इस अनुभव का फायदा मेयर चुनाव में किस तरह से उठाएंगे?
आ, सबसे पहले तो मैं अपनी पार्टी के शीर्ष नेतृत्व का धन्यवाद करूंगी कि उन्होंने मुझे जो है इस पद के लायक समझा और मेरा नामांकन दाखिल कल करवाया। आ, निश्चित रूप से मैंने ये बात पहले भी कही है, अब भी यही कहती हूँ कि हमारी पार्टी किसी भी चैलेंज को जो राजनीतिक जीवन में हमारे आते हैं उनको लेने के लिए, उनके उनके लिए जो प्रयास करने हैं उन चैलेंजेस को पार करने के लिए, उन प्रयासों में कभी कमी नहीं छोड़ी है। चाहे आपने जिक्र किया कि जब आतंकवादियों ने कॉल दे रखी थी कि आप श्रीनगर में कोई घुस नहीं सकता है और कर्फ्यू लगा दिया गया, तो हमारी पार्टी की कॉल थी कि हम इस देश को कन्याकुमारी से श्रीनगर तक एक देखते हैं और हम यही उम्मीद करते हैं कि लाल चौक पर भी हमारा तिरंगा जो है शान से फहराता रहे। हम उसी प्रयास में मैं वहां गई और आ, हम कामयाब हुए। तो ऐसे ही अगर आज ये लगता है कि हमारे पास महापौर के चुनाव के लिए नंबर बहुत कम है, लेकिन इसका अर्थ ये नहीं है कि हम इस चैलेंज को स्वीकार नहीं करते, हमें मालूम है, लेकिन उस चैलेंज के लिए, उस अपने आंकड़ों के लिए हम अपना प्रयास करेंगे, हम अपनी बात को जो है पार्षद वोटर साथियों के तक पहुंचाएंगे। तो जितना प्रयास में हम सफल हो जाएंगे उतना निर्णय हमें अच्छा छब्बीस जनवरी अप्रैल को देखने को मिलेगा।
लेकिन अगर शिखा जी बात की जाए तो इस चुनाव में दल बदल कानून भी नहीं लगता, तो ऐसे में क्या आपको उम्मीद है कि जो पार्षद हैं वो आपके पक्ष में वोट करेंगे? और अगर वो आपके पक्ष में वोट करें तो क्यों करें?
देखिए, ये दल बदल या क्रॉस वोटिंग जो आ, की बातें अक्सर ये रहती हैं, इस तरह के चुनाव में मुझे लगता है कि ये आपकी कॉन्शियस का डिसीजन है। अगर क्योंकि पार्षद जो मेयर है वो सभी पार्षदों का है, पूरे सदन का है और पूरी जनता का है, तो चुनना भी पार्षदों ने है। तो ये सबकी अपनी अपनी राय भी हो सकती है किसी व्यक्ति को लेकर के भी। अगर दो कैंडिडेट चुनाव में उतरे हैं तो उनको भी कहीं ना कहीं वो जांच परख भी करेंगे। अनुभव का जो है, मुझे लगता है मुझे आ, सामने जो मेरे कैंडिडेट हैं उनसे ज़्यादा मुझे एमसीडी का अनुभव है, ऑर्गेनाइजेशन का अनुभव है, मैं जुडिशियल ट्रिब्यूनल की मेंबर रह चुकी हूँ, तो उस लिहाज से डेफिनेटली मेरे पास एक प्रशासनिक अनुभव भी है, एमसीडी के अंदर के कामों का अनुभव भी है। तो हो सकता है कि जो सभी पार्षद हैं, जब उनसे मैं बात करूंगी तो वो चयन करते समय कहीं ना कहीं अपनी सही राय बनाएं और वोट करें तो बेहतर परिणाम आने की संभावना हो सकती है।
शिखा जी, अगर बात की जाए तो आप स्टैंडिंग कमेटी की चेयरमैन भी रह चुकी हैं, काफ़ी लंबा अनुभव आपको खास तौर से एमसीडी का है, तो ऐसे में अगर आप मेयर बनती हैं, अगर नंबर्स आपके पास आ जाते हैं, तो किस तरीके से काम करेंगी ताकि दिल्ली का विकास हो?
देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि इस समय जो निगम के कर्मचारी हैं वो ही बहुत दिक्कत में हैं, क्योंकि जिस संस्था का काम करने वाला व्यक्ति ही दुखी होगा, परेशान होगा, तो उस संस्था में काम कैसे होगा, उसके माध्यम से काम कैसे होगा? क्योंकि अगर आप इस समय देखेंगे, हम कैशलेस मेडिकल सुविधा की पॉलिसी लेकर के आए थे कर्मचारियों के लिए, जो आज तक उनको क्योंकि पैसा नहीं आया दिल्ली सरकार से, तो उनके लिए वो सुविधा शुरू नहीं हो पाई। हमें बहुत उम्मीद थी इस बार की, बार बार ये यही कहते थे क्या हमें सरकार दिल्ली में है, हमें एमसीडी दे दो तो हम बहुत ऐसा कुछ अनोखा कर जाएंगे। तो मैं बड़ी उम्मीद थी इस बजट से पहले कि ये सब कुछ संभव हो पाएगा, लेकिन बहुत दुख की बात हुई कि कुछ नहीं बदला, ना उन कर्मचारियों की तनख्वाहें टाइम से आ पा रही हैं, ना उनको कोई कैशलेस की सुविधा हो रही है, पेंशनें उनकी बहुत देर देर तक रुकी हुई हैं। इस दौरान में इकतीस मार्च तक बहुत सारे अनुबंधित कर्मचारी थे, उनके कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गए थे। हमने धरना दिया, प्रदर्शन किया, मेमोरेंडम दिया मेयर को कि भाई उनको तुरंत नौकरी से आप एकदम से कैसे हटा सकते हैं, अगर आपने अनुबंध आगे बढ़ाना है तो उसके लिए कोई कार्रवाई कीजिए, अगर आपने नया टेंडर देकर के कर्मचारी रखने हैं तो इनको उस पीरियड के दौरान तब तक आप रखिए, क्योंकि काम भी हर्जा हो रहा था, माली थे, डाटा एंट्री ऑपरेटर्स थे। तो ऐसे बहुत से विषय हैं निगम के संबंधित। आप देखेंगे कि पर्यावरण का एक बहुत बड़ा मैटर रहता है। इस बजट में जिस लैंडफिल साइट की बात केजरीवाल जी करते रहते हैं ना, कूड़े का पहाड़, कूड़े का पहाड़, एक भी पैसा एमसीडी के पास उस बजट में नहीं रखा गया उस कूड़े के पहाड़ को नीचे लाने का, तो कैसे करेंगे आप? तो ये सारी चीजें जो एमसीडी के द्वारा किए जाने वाले काम हैं, जिसमें साफ सफाई एक है जो मुख्यतः हमें रोजमर्रा की जिंदगी में जो हमारे को करनी होती है, पार्कों का रखरखाव है, फिर बड़े प्रोजेक्ट्स भी हैं, पार्किंग हैं जो नई डेवलप करनी है, ये जो कूड़े के पहाड़ है इनको कम करना है, कूड़े का जो डिस्पोजल है उसको और बेटर मैनेजमेंट करनी है, क्योंकि कूड़ा तो लगातार घरों से निकलता डेली बढ़ती हुई, तो ऐसी चीज़ों की अगर कॉम्प्रिहेंसिव आप प्लानिंग अब नहीं करेंगे, जो कि मैं सोचती हूँ कि अगर मुझे मौका मिलता है तो इन सब चीज़ों पर ध्यान दे करके, लेकिन सबसे पहले कर्मचारियों की जो वेलबींग है, जो उनकी अच्छी सेहत होनी चाहिए काम करने के लिए, उससे जो है शुरुआत होनी चाहिए। ये सब बातें हैं जो मेरे ध्यान में एमसीडी को लेकर के आती हैं, जिनके ऊपर काम करना चाहिए किसी भी मेयर को।
अगर शिखा जी बात की जाए तो मौजूदा मेयर आम आदमी पार्टी का है, डॉक्टर शैली ओबराय मौजूदा मेयर हैं और इस बार आम आदमी पार्टी ने उन्हें रिपीट किया है, तो कितनी बड़ी चुनौती मानती हैं आप शैली को?
देखिए, व्यक्ति के रूप में मैं कहूँ तो कोई मुझे बड़ी चुनौती इसलिए नहीं लगती, अगर व्यक्ति व्यक्ति आप कैंडिडेट टू कैंडिडेट की बात करेंगे, क्योंकि वो उनका अनुभव नहीं है, फर्स्ट टाइमर है, डेफिनेटली आने वाले समय में वो भी परिपक्व हो जाएंगे इस सारे में। तो जहाँ तक एमसीडी का या मेरे पिछले जो है मेरे पूरे पॉलिटिकल लाइफ में मेरे अनुभवों का, या मुझे जो ऑर्गेनाइजेशनल जो कैपेसिटीज़ में काम करने का अवसर मिला, चाहे वो स्टैंडिंग कमेटी की चेयरपर्सन थी, चाहे वो मैं नेता सदन थी एमसीडी के अंदर, फिर मैं जुडिशियल ट्रिब्यूनल की जो है एफएसीटी की मेंबर थी, तो ये सब अनुभव मुझे, मेरे पास प्रशासनिक और ऑर्गेनाइजेशनल सारे अनुभव हैं, तो अनुभव के आधार पर मुझे कोई उनको वो चुनौती नहीं लगती है। हाँ, दूसरी बात यह है कि जीते हुए पार्षद चूंकि एक पार्टी के देखने में नंबर में हमसे ज़्यादा हैं, तो वो एक चुनौती हो सकती है।
लेकिन शैली जी से जो हमारी बात हुई, उनका कहना है कि हम विपक्ष के सभी पार्षदों से निवेदन करते हैं कि वो एक साथ आएं, दिल्ली को दुनिया का बेहतर शहर बनाने की कोशिश जो हम कर रहे हैं उस कोशिश को कामयाब करें। तो इसको लेकर के अगर आप बतौर मेयर नहीं बनती हैं तो क्या विपक्ष एकजुट होकर दिल्ली को विश्व का सबसे बेहतर शहर बनाने की कोशिश करेगा?
देखिए, विपक्ष ने तो इस बार जब, क्योंकि अभी तक सदन कोई ऐसा बैठा ही नहीं है जिसमें चर्चाएं हों, लेकिन एक ही सदन हमें मिला जिसको बजट जिसमें पास करना था, तो आप देखेंगे हमने जितने रेजोल्यूशंस लगाए, विपक्ष ने हर रेजोल्यूशन, चाहे वो कर्मचारियों की कैशलेस स्कीम का था, चाहे उनके वेतन का था, चाहे ये इन कर्मचारी जो निकाले गए थे उनका था, चाहे बढ़े हुए टैक्स का था जो जनता के ऊपर कमर्शियल का टैक्स बढ़ाया गया है, कन्वर्जन, हमने जितने मुद्दे लगाए थे वो सब वो थे जो मेयर को करने ही चाहिए, जो जनता के हित में थे, जो कर्मचारियों के हित में थे, लेकिन एक भी माना नहीं गया, सारे के सारे रिजेक्ट कर दिए गए। तो किस विपक्ष की, किस कॉरपोरेशन की बात वो हमसे कर रही हैं? हम तो, हम तो उनसे ये मांग कर रहे हैं कि जब विपक्ष अच्छे मुद्दे, हित के मुद्दे रखता है, तो फिर आप सिर्फ इसलिए रिजेक्ट करेंगे क्योंकि वो विपक्ष के हैं। तो फिर ये क्या कहना हुआ कि एक जुट जो है एक साथ मिलकर के साथ कहाँ हुआ?
इसका अर्थ है कि विपक्ष कुछ भी बात कहेगा, चाहे वो कितनी भी जनता के हित की या कर्मचारियों के हित की हो, आप नहीं सुनेंगे, आप उसको रिजेक्ट करेंगे। आप देखिए पिछले वाले जो हमारे रेजोल्यूशंस रखे गए थे पिछले सदन में, सब one two three four rejected. तो किस उस आधार पर वो ये बात कह रही है कि सबको एकजुट पे काम करना चाहिए? बल्कि जैसे वो कह रही है, मैं भी अपने विपक्ष के साथियों को यही बात कहती हूँ कि आप जो है कैंडिडेचर भी देखिए और भविष्य देखिए कि कहाँ पर किसकी शैली से, किसके विजन से, किसके मैनिफेस्टो में ज़्यादा हित की बात कही गई है। और हमने तो पिछले पंद्रह साल एमसीडी में करके दिखाया हुआ है, सबको मालूम है। और हमारे मोदी जी तो देश क्या दुनिया भर को दिखा रहे हैं करके। तो हमारी जो आइडियोलॉजी है भारतीय जनता पार्टी की, हमारा जो मैनिफेस्टो है, हमारा जो विजन है, वो तो दुनिया देख रही है कि हम काम करते हैं और हमारा एक ही ध्येय है कि सबका साथ सबका विकास। तो इसलिए मुझे लगता है सभी वोटर भी इस बात को ज़रूर ध्यान में रखेंगे वोट करते हुए।
लेकिन आम आदमी पार्टी की जो मेयर प्रत्याशी हैं उनका तो दावा है कि चुनाव हम ही जीतेंगे, क्योंकि पिछले चुनाव में जिस तरीके से उनकी जीत हुई है और जिस तरीके से BJP और आम आदमी पार्टी में अंतर देखने को मिला वोटों का, तो वो लेकर के कहीं ना कहीं वो पूरी तरह से अस्वस्थ नजर आ रही हैं कि चुनाव वही जीतेंगे।
नहीं, ठीक बात है, पिछला उनका जो अनुभव रहा है उससे तो वो बिल्कुल उससे कह सकती हैं। और मैंने आपको कहा भी है कि जो अगर आप नंबर्स की बात करेंगे तो डेफिनेटली अगर सीधे सीधे हम 106 और 133 की बात करेंगे तो नंबर उनके पक्ष में है, लेकिन देखने में कभी कुछ होता है और उसके बाद परिणाम कुछ भी हो सकते हैं। और मैंने ये कहा कि मेरा इस समय ये प्रयास रहेगा कि मैं हर वोटर तक पहुंचूं, उससे अपनी बात कहूं, उसको कन्विंस करने की कोशिश करूं। 26 तारीख को जो वोट होगा उसमें जो हमारे पार्षदों की राय होगी वो मंजूर होगी।
लेकिन ये भी नियम है निगम एक्ट में 77, अगर हम बात करें निगम एक्ट की, तो उसमें साफ तौर से कहा गया है कि जो मेयर है, अगर वो मेयर प्रत्याशी होता है तो वो पीठासीन अधिकारी नहीं होगा। तो ऐसे में एलजी साहब की तरफ से एक नया पीठासीन अधिकारी नियुक्त किया जाएगा। तो क्या लगता है आप, जब नया पीठासीन अधिकारी नियुक्त होगा तो जो पिछली बार तस्वीरें देखने को मिली सदन के अंदर, मारपीट हुई, हाथापाई हुई, पार्षद घायल हुए, जैसा कि अभी आपने कहा कि कुछ पार्षद अभी भी घर में पड़े हुए हैं, तो वो तस्वीरें दोबारा ना दोहराई जाएं, इसको लेकर के भारतीय जनता पार्टी किस तरीके से सदन के अंदर अपनी बात को रखेगी और किस तरीके से उम्मीद करेगी आम आदमी पार्टी से या कांग्रेस से?
देखिए, एलजी जब किसी भी पीठासीन अधिकारी को नियुक्त करते हैं तो पूरी अपनी समझ के साथ उनको जो है उनका नाम को मंजूरी देते हैं। और सत्या जी एक पुरानी हमारी तीसरी बार की पार्षद रही, मेयर रही, जो पीठासीन अधिकारी थी। लेकिन अगर विपक्ष के जो हमारे पार्षद साथी हैं, अगर वो पीठासीन अधिकारी की इज्जत ही नहीं करेंगे या उनके मन में ये रहेगा कि चूंकि ये भारतीय जनता पार्टी की जो पार्षद हैं और पीठासीन अधिकारी हैं इसलिए हमें इनको किसी प्रकार का रिस्पेक्ट नहीं देनी और जो कुछ हंगामा हुआ वैसा होगा तो वाकई जो है चिंता का कारण हो सकता है। लेकिन मैं उम्मीद करूंगी कि जो भी पीठासीन अधिकारी इस बार नियुक्त होंगे वो आ, उनकी सभी पूरे जो पार्षद, सभी पक्ष विपक्ष सभी जो हैं उनकी उस चेयर की मर्यादा को ध्यान में रखते हुए किसी प्रकार की ऐसी कोई बात नहीं करेंगे कि जिससे चुनाव में इस प्रकार का व्यवधान आए। और बड़ा स्मूथली देखिए, निर्णय कुछ भी हो, निर्णय से डरने या उसकी बात नहीं रहती है, लेकिन चुनाव तक चुनाव की प्रक्रिया जो है वो सही से मर्यादापूर्ण और न्यायपूर्ण हो जाए, यही जो है हमारी कोशिश रहेगी और सबकी रहनी चाहिए।
शिखा जी, अगर बात की जाए तो कांग्रेस ने पिछली बार वोटिंग का बहिष्कार किया था, इस बार कांग्रेस से भारतीय जनता पार्टी क्या उम्मीद करती है? क्या इस बार वोटिंग होगी या पिछली बार की तरीके वो बहिष्कार करेंगे? और साफ तौर से कांग्रेस के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं चौधरी अनिल कुमार, उन्होंने कहा कि निष्पक्ष चुनाव हो, पारदर्शी तरीके से चुनाव हो और शांतिपूर्ण ढंग से चुनाव हो।
देखिए, मैं तो एज ए कैंडिडेट यही चाहूँगी कि सब वोट करें और सब मेरे पक्ष में वोट करें। तो मैं तो कांग्रेस के भी हमारे जो साथी पार्षद हैं उनको भी अपील करूंगी कि वो आएँ, वोट करें और सही को चुनें और जो है मुझे वोट करें। तो मेरे लिए तो कोई कांग्रेस या कोई आम आदमी या कोई नहीं है इस समय, सभी पार्षद वोटर जो हैं वो हैं जिनको अपील मैं करूंगी। और फिर वही बात दोहराऊंगी कि सबकी इच्छा यही होगी कि चुनाव जो है वो शांतिपूर्ण तरीके से हो। उस तरह के जो सीन्स देखने को मिले उसके लिए नहीं हमें जनता ने चुन करके भेजा है और ना ही हम उस तरह के जो हरकतें वहाँ हुई उनको झेलने के लिए तैयार हैं, मैं आपको बताऊं। तो इसलिए हमारी तरफ से पूरी कोशिश यही रहेगी कि सदन शांतिपूर्वक जो है चलना चाहिए।
आप क्या अपील करेंगी जो पार्षद हैं उनसे कि वो किस तरीके से शांति व्यवस्था बनाए रखें सदन के अंदर और किन मुद्दों पर वो वोट करें?
देखिए, मैं तो अभी सब अपने सभी साथियों से यही जो है उनको अपील करूंगी, निवेदन करूंगी कि पार्टी से ऊपर उठ करके जब कैंडिडेट्स हैं दो आपके सामने, तो हर लिहाज से आप तुलना कीजिए, अनुभव की तुलना कीजिए, व्यवहार की तुलना कीजिए और आने वाले भविष्य की जो है को कल्पना कीजिए कि हम अभी तक भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में एक हमारे नेतृत्व ने करके दिखाया है, तो हम आने वाले समय में भी उसी तरह से जो जनता को हमसे उम्मीदें हैं उस पर बिल्कुल खरा उतरेंगे और मिल करके पूरी दिल्ली को जो है सजाएंगे, संवारेंगे। और हमसे जो जिन जिन अपेक्षाओं के साथ हमें जनता ने सदन में भेजा है उन पर अपने अपने वार्ड में भी खरा उतरेंगे। और ओवरऑल दिल्ली देश की राजधानी है, वो दुनिया के सामने दिल्ली जो नक्शा पेश करती है वो दुनिया को दिखता है। तो एक बेहतर दिल्ली उन सब पूरी दुनिया के सामने रखेंगे। उन सब के सहयोग के साथ मैं अपनी तरफ से यही अपील करती हूँ और ये भी अपील करती हूँ कि मन आपका किसी भी तरफ वोट करने को बने, कोई आ, किसी के ऊपर कुछ ऐसा वो नहीं, लेकिन शांतिपूर्वक हो चुनाव और सदन दोनों की मर्यादाओं को ध्यान रखा जाए तो आ, आ, सबके लिए अच्छा रहता है एक सौहार्दपूर्ण वातावरण में चुनाव हो, क्योंकि हमने पाँच साल सबने इकट्ठे इसी सदन में काटने होते हैं और एक दूसरे के हम साथी हैं, पूरक ही होते हैं, एक दूसरे से समझते भी हैं, सीखते भी हैं और किसी के पुराने अनुभव का आ, हम उसका लाभ लेते हैं, किसी का नया अनुभव जो आता है उसको भी शेयर करके हम लाभ लेते हैं। तो मिलजुल करके काम सभी वही कर रहे हैं अपनी अपनी वार्डों के लिए, अपनी अपनी जनता के लिए। तो ऐसा इतना बटा हुआ मान करके कुछ नहीं करना चाहिए कि और ये मिला तो भी पता नहीं क्या हो जाएगा, ना मिला तो क्या हो जाएगा। इस बात को छोड़ करके अपने विवेक से पूरे अपने दिल और दिमाग को खोल करके अगर हम वोट करेंगे तो मुझे लगता है कि वो नज़ारा जो हम देखना चाहते हैं वो मिलेगा।
अगर आप मेयर बनती हैं तो वो कौन से ऐसे काम होंगे जिन्हें सबसे पहले करना चाहेंगे?
मैंने पहले भी ये कहा कि मुझे सबसे पहले कर्मचारियों की चिंता है, तो मैं ये देखूंगी कि कैसे उनकी तनख्वाहें समय पर आएं और जो हमारे पेंशनधारी कर्मचारी रहे हैं जिन्होंने लंबे समय हमारी सेवा की है, उनकी उनको तकलीफ ना हो, अगर उनको पेंशन मिलने में कोई तकलीफ ना आए, कैशलेस की सुविधा जैसे उनको मिलती है, या फिर हमारे जो अनुबंध के कर्मचारी हैं उनकी जैसे देखिए उन्होंने क्या किया है कि पीछे मलेरिया का हमारा जो कर्मचारी रहता है डीबीसी, वो सीजनल होता था, लेकिन हमने आकर के देखा कि जब उनकी जो है एक दिन की भी हम सेवा में ब्रेक डालते हैं तो उनका सारी जितनी सर्विसेज होती है वो ख़त्म हो जाती है, उनके पास अधिकार नहीं रहता है कहने के लिए कि कल को हमें पक्का करो। इन्होंने हमने लगातार उनको सर्विस में ब्रेक भी नहीं दी है, लेकिन इस वर्ष आते ही इन्होंने उनको एक दिन की ब्रेक देकर के उनकी सारी सेवाएं खत्म करने की कोशिश की। तो ऐसे बहुत सारे मुद्दे कर्मचारियों को हैं। और जहां तक प्रश्न है आ, अपने अपने क्षेत्रों का या पूरी दिल्ली का, तो सबसे पहले जी ट्वेंटी हमारे देश का एक गौरव का विषय है कि आज हमें जी ट्वेंटी की मेज़बानी करने का अवसर मिला है। कितने प्रयास हमारे शीर्ष नेतृत्व के रहे होंगे, तो बाहर से कोई भी जो व्यक्ति हमारे देश में आए, वो दिल्ली आए तो ऐसा महसूस करे कि उन्हीं के देशों जैसा एक शहर ये है और उतना ही साफ सुंदर, उतना ही व्यवस्थित है। तो ये प्रयास रहेगा कि पूरी दिल्ली सुंदर जो है वातावरण में और स्वच्छ उसमें चमकती रहे, ये स्वच्छता के नाम पर प्रयास रहेगा। लेकिन पर्यावरण को लेकर के भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हमें आने वाले समय में एनवायरनमेंट के कुछ, जैसे अक्टूबर नवंबर आता है हमारा भयंकर दिल्ली का जो है पॉल्यूशन लेवल गिर जाता है, तो वो मुद्दे भी हमें ध्यान में रखने हैं। निगम भी बहुत उसमें पहल कर सकता है ग्रीनरी को लेकर, कच्ची मिट्टी वाले सड़कों, जगहों, रास्तों को भर करके से बहुत से डिटेल वाले इशू हैं जो माइक्रो मैनेजमेंट है, मैक्रो, उस लेवल पर करके हम दिल्ली को एक बेहतर दिल्ली बना सकते हैं। अनऑथोराइज कॉलोनी के इशू हैं जिनको हमें डील करना है। तो ये सब विषय रहेंगे जो मैं समझती हूँ कि एक मेयर को जो है उनके ध्यान में रहने चाहिए।
तो आपने देखा हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी की प्रत्याशी शिखा राय थी, जिन्होंने कहा कि अगर हम मेयर चुनाव जीतते हैं तो सबसे पहले एमसीडी के कर्मचारियों का ध्यान दिया जाएगा और उसके बाद दिल्ली को खूबसूरत और बेहतर बनाने के लिए जो भी कदम उठाने होंगे वो हम उठाएंगे। दिल्ली से वीडियो जर्नलिस्ट नवीन के साथ बलराम पांडे, जी मीडिया।